हेलो दोस्तों, ED Updates में आपका स्वागत है, आज हम बात करेंगे ललित नारायन मिथला युनिवर्सिटी के में पढ़ रहे वो छात्र छात्रा हैं जो BA, BSC, BCOM कर रहे हैं और जिनका सत्र 2022 से 2025 है उनका Part 1 का परिक्षा जो April में निर्धारित था, examination calendar के मताबिक, वो April में ना होकर इतना delay क्यों हो गया, परिक्षा कब होगा, किस तारीक्ष शुरू होगा, इस सभी प्रस्नों का जवाब आज ED Updates त्वारा आपको दिया जाएगा साथ ही साथ ये भी बताया जाएगा कि परिक्षा नियंतरक सर ने exam कब होगा, इसके बारे में क्या सूचना दी है वीडियो में बने रही अंत तक ताकि आपको उनके द्वारा परिक्षा नियंतरक मोहदे का recording सुना दिया जाएगा कि आप लोग को का exam कब होगा, किस दिन होगा, किस महीने में शुरू होगा तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि BA, BAC, B.com कर रहे 2022-2025 में पढ़ने वाले वो सारे students अभी तक exam को लेकर टक-टकी लगा कर बैठे हैं क्योंकि उनलोग का exam 2 April में ही शुरू होना था, बट वो part 2 के exam के करण डिले हो गया और ये जो session 2023-2027 का admission है उसके करण ही डिले हो चुका है तो आईए आप जब हमने परिक्षा नियंतरक महादय से इस बारे में बात की तो उन्होंने बताया कि इसमें अभी time लग सकता है, कुछ भी कहना अभी सही नहीं होगा हम आपको वो recording सुना देते हैं, आप खुद वो recording सुन लीजे और वीडियो के अंट तक बने रहिएगा कि किस महिने से शुरू होगा, इसमें हमारी क्याराई है, ये जानने के लिए तो साथियों, जैसा कि आप सबने सुना कि परिक्षा नियंतरत महोदय ने अपनी विचार रखी पार्ट बन सेशन 22 से 2025 के एक्जाम के बारे में, उन्होंने असपस्ट सुचना दी है कि ये जो एक्जाम आप सब का होने वाला था अप्रील महिना में, वो अभी के लिए डिले हो गया है, कारण आप सब जानते ही हैं, पार्ट टू का एक्जाम और ये 2023 से 2027 का जो ये नय एडमिशन हो रहा है उन विद्यार्थियों का, ये भी एक कारण है और एक और कारण है कि एक्स रेगुलर जो बच्चे हैं, उनका फॉर्म फिल अप नहीं हो पा रहा है, किसी ना किसी टेक्निकल ग्लीच के वाज़े से ये हो गया होगा, तो इसके निराकरन के संबंध में जो युनिवर्सिटी क्या कदम उठाती है, इससे ये देखा जाएगा कि आगे क्या होगा और कैसे आप लोग का, फिर वो सारे एक्स रेगुलर स्टुडेंट्स का फॉर्म फिल अप होगा, उसी के बाद आप लोग का एक्जाम किसी निसकर्स पर पहुँचेगा, उससे प उगस्त के फर्स्ट वीक से होने की संभावना है, ये भी संभावना है, हो सकता है किसी दवाब में युनिवर्सिटी ये एक्जाम पहले भी ले ले, पर लेगी इसी बीच में, ऐसा ही कंट्रोलर सर के बातों से ये अनुमानित लगाया जा सकता है, आप किस सब्जेक्ट मे ओनर्स की डिगरी ले रहे हैं, उसको कॉमेंट करें, किस विशय की आपकी प्रतिस्था विशय है, उसके बारे में आप कॉमेंट सेक्शन में जाकर बताएं, और साथ ही साथ हम लोग टेलिग्राम का लिंक भी कॉमेंट सेक्शन में दे देंगे, जिससे जुड़ के आप इ आपको आपके एक्जाम में मदद करेगा ED अपडेट से जुड़ जाए चाइनल को सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजे और शेयर भी कर लीजे और उन सारे स्टुडेंट्स तक पहुचाएए जो पार्ट वन में अभी पढ़ रहे हैं जिनको ये चाइनल के बारे में आइडिया नहीं है हम सब भी इस फील्ड में नए हैं और फेक न्यूज नहीं फैलाते हैं तो हम लोग का जो न्यूज रहता है वो ऑथेंटिक रहता है हो सकता है इसमें टाइम लग जाए पढ़ सही न्यूज आप लोग को देना हमारी जिम्मेदारी है साथ ही साथ आप लोग को पार्ट बन के लिए सही से तैयारी कराना important notes देना, material प्रोबाइट कराना ये सारी जिम्मेदारी भी E.D. अप्डेटS की है चैनल से जुर जाएए इसको सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जैहिंद फिर मिलेंगे अगले वीडियो में और अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए ये भी कॉमेंट करके आप ज़रूर बताएए ठीक है जैहिंद वंदे मातरम कर दो